प्रोसेस इतना आउटडेटेड है कि आज मुझे अपने अगर इम्पोर्टेड डॉग के, जो कि एड्स में आता है, जिनको सेलिब्रिटीज़ ले रहे हैं, जिनको फोर्सेस ले रहे हैं, उसके लिए मुझे पहले चेन्नई में हाथ से लिखी हुई चिट्ठी भेजनी है, फॉर्म भर के, डाक में, बैंक में जाके डिमांड ड्राफ्ट कटवाना है। ये 1970 की 1960 की पुरानी रीत जो है उसको करूँगा तब लोग मेरी इज्जत करेंगे, वरना हमें कुछ कोई कुछ समझेगा ही नहीं। एक गाँव में अंडर प्रिविलेज बच्चे को भी एक कुत्ता और एक बिस्किट पकड़ा के देसी कुत्ते से भी आपको हरवा सकता हूँ, मेरा मन करे तो, क्योंकि मैं तो ट्रेनर्स कोने कोने में बना रहा हूँ और जो भी ट्रेनर सब सिर्फ सोच रहा है कि फेसबुक से ही उनका आगे जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। Hello friends, welcome to Unleashed. मेरा नाम Amit Kumar. आई होप आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज का ये जो वीडियो है बहुत ही खास होने वाला है। आज मैं आप लोगों को एक ऐसी शख्सियत से मिलाने जा रहा हूँ जिनको डॉग इंडस्ट्री में आ, शायद ही कोई ऐसा होगा जो नहीं जानता। और आज आपको इनसे इस तरह की इंफॉर्मेशन मैं ज़रूर दिलवाने की कोशिश करूँगा जो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी, जो डॉग रखना चाहते हैं या जो इस फील्ड से जुड़ना चाहते हैं। तो मैं सबसे पहले वेलकम करता हूं अपने वीडियो में अदनान भाई का।
Thank you so much Amit भाई।
तो अदनान भाई, काफ़ी टाइम के बाद आपका टाइम मिला, तो प्लीज़ आप वीडियो में बने रहें, इस वीडियो को लास्ट तक देखें, आपको आज बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन जो है इस वीडियो में मिलेगी। तो अदनान भाई, एक वीडियो को हम टाइम ज़्यादा नहीं लेते, स्टार्ट करते हैं। वर्किंग ब्रीड में आपने काफ़ी टाइम काम किया है, काफ़ी टाइम दिया है, मैंने भी इस ब्रीड को काफ़ी टाइम दिया है, जिसमें मैं स्पेशली डच शेफर्ड और माली की मेलानॉइड की बात करूंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल तो अब इंडिया में एक क्रेज़ हो रहा है KNPV dogs का, तो मेरा पहला तो क्वेश्चन आपसे यही रहेगा कि ये KNPV डॉग क्या होते हैं?
जी। अ, थोड़ा सा इस इसके बारे में आने से पहले हल्का सा मैं बैकग्राउंड आपको और मेरा भी थोड़ा सा व्यूअर्स को दूंगा कि KNPV India में पॉपुलराइज करने में अ, मेरे जहन में दो सबसे इम्पोर्टेंट लोग अभी इस फ्रेम पे बैठे हैं काफ़ी, और सबसे प्रॉब्लम बड़ी ये रही है कि हम दोनों ही अ, इस सिनेरियो में इतने मॉडेस्ट थे और इतने ग्राउंडेड, इतने डाउन टू अर्थ थे कि हमने मतलब अ, किया है तो सिर्फ डॉग्स के लिए या अपने कम्युनिटी के लिए। अब पिछले कुछ साल में मैंने रियलाइज़ किया है कि गलत लोग और गलत माइंडसेट और गलत मेंटालिटी आगे जा रही है, बिकॉज हमारी जो डाउन टू अर्थ मेंटालिटी था उसको ज़मीन पे ही दबाने का काफ़ी प्रयास रहा है। इतने साल से आप जानते हैं कि हम लोग अपनी तारीफ़ आप, आप मतलब आप मेरी और मैं आपकी कर लेंगे, बट हम अपनी खुद की इतना वो नहीं करते। अब मैंने डिसाइड किया है कि मैं सारी रियल फैक्ट्स, चाहे वो मेरी और आपकी तारीफ़ लगे, चाहे वो शो ऑफ लगे या कुछ भी लगे, मैं सारी cold hard facts on record ला के रजिस्टर करना चाहता हूँ, ताकि जो भी ये देख पाए ये हमेशा के लिए रिकॉर्ड में चला जाए, हिस्ट्री में चला जाए कि रियलिटी क्या थी।
बिल्कुल।
तो KNPV जो है वो एक नेदरलैंड्स पुलिस का एक डॉग स्पोर्ट है।
और अ, 2015 में मैं पहला सिविलियन था जो कि पुलिस डॉग सेंटर हॉलैंड में जाके नेदरलैंड्स पुलिस के साथ जाके काम किया हूँ इसको पूरा का पूरा समझने के लिए। 2010 में मैंने क्वीन ऑफ इंग्लैंड के डॉग ट्रेनर के साथ काम किया है, जो क्वीन के security dogs वगैरह को सप्लाई करते थे, ट्रेन करते थे और उनके पर्सनल वेल्श कॉर्गीज से लेके सारे उनके मैटर्स संभालते थे डॉग ट्रेनिंग में। अम, तो इंटरनेशनली आप समझ सकते हैं 2010 से आज 2023 हो गया है। कम से कम 12 से 13 डिफरेंट कंट्रीज़ की पुलिस अकेडमीज़ के साथ मैंने डॉग ट्रेनिंग जो है, चाहे वो बॉम्ब स्निफिंग हो, चाहे वो सिक्योरिटी हो, चाहे वो search and rescue हो, आ, जाके सीखी और क्यूरेट करी। अब KNPV India में आने का एक सबसे बड़ा इन्फ्लुएंस ये था कि मेरे अंदर एक बहुत मतलब हॉलैंड से और डच पुलिस से वापस आके एक इच्छा ऐसी जागी कि यहाँ पे डच शेपर्ड्स इतनी अच्छी क्वालिटी के नहीं हैं।
बिल्कुल।
सिमिलर टाइम पे आपका और मेरा मिलना हुआ जिसमें आपने बहुत सारे अच्छे इम्पोर्ट डॉग्स इंडिया में लाए हैं, उसका इम्पैक्ट पूरे पुलिस अकेडमी से लेके फोर्सेस को और इन सब में दिया है। आ, छोटी सी गलती मेरी यहाँ हो गई कि कुछ और भी लोग थे जो मेरे कंधे पे ही बैठ के आ, मेरी कॉपी करके जैसे ही मैंने डच शेपर्ड बोला उनको तो स्पेलिंग तो क्या कुत्ता पता भी नहीं था क्या होता है, उन्होंने भी ले लिए।
अकॉर्डिंग टू मी, जहाँ तक मैं अगर समझ पा रहा हूँ तो इंडिया में फर्स्ट डच शेफर्ड शायद आप ही लेके आए
राइट? जी, जो इन इनफैक्ट इंडिया में KNPV के जो फर्स्ट फोर डॉग्स थे वो मैं ही लेके आया था। और मेरे एक बहुत ख़ास अजीज़ दोस्त हैं अम, अ, प्रशांतो, वो उन, उन्होंने भी मेरे से एक डॉग मंगाया था। वो हमारे माइंडसेट के, प्रशांतो बनर्जी, हम हम दोनों के ही काफ़ी अजीज़ दोस्त हैं।
प्रशांतो बनर्जी। जी
एंड uh, उनके साथ साथ कुछ और ऐसे लोग थे जिनको ब्रीड का कोई नॉलेज, कोई आइडिया था नहीं, उन्हें बस एक डॉग चाहिए था जिससे वो फेमस हो जाए, आगे जा पाए। तो एक बंदे ने तो मेरे डॉग की सिस्टर ही खरीद ली जो सामने दिख रहा था उनको अच्छा, उनका मन था कि किसी तरह मुझे कुछ हो जाए, मैं बीमार हो जाऊं और वो कुत्ता में उनको मिल जाए, वो इस तरह की शख्सियत थे। मैं यंग था तो मैंने चलो काफ़ी अब पछतावा हुआ है मुझे काफ़ी, मतलब मैंने धक्के खाए हैं, आपने भी इस लाइन में काफ़ी वो खाए हैं।
जी बिल्कुल।
तो मैं चार इंडिया के पहले KNPV dogs जो BRN number से रजिस्टर्ड थे 2017 में उनको पर्सनली इंडिया में इंट्रोड्यूस किया मैंने। एंड इंडिया और मल्टीपल कंट्रीज़ की परमिशन के साथ, सिक्योरिटी फोर्सेस की परमिशन के साथ, नेदरलैंड्स पुलिस को भी पता था कि इंडिया में सबसे पहले BRN dogs यही ला रहा है। इंडियन स्पेशल फोर्सेस को भी रजिस्टर्ड है, whether it's parliament security, whether it's CRPF, के KNPV और BRN numbers को पॉपुलराइज करने के लिए काफ़ी मेहनत करी है हमने। और तो इसके बारे में अब मैं सीधा टू द पॉइंट आता हूँ कि KNPV जो है उसको वो एक डच टर्म है जो कि आप कह सकते हैं नेदरलैंड्स का नेशनल पुलिस एकेडमी या नेदरलैंड्स का national police dog training system है, ट्रेनिंग एंड ब्रीडिंग सिस्टम।
हॉलैंड जो है, नेदरलैंड्स जो है, वो पूरे वर्ल्ड का सबसे strongest police dog, toughest, hardest police dogs बनाता है। उसमें वो चार पांच टॉप की ब्रीड्स यूज़ करते हैं, कभी वो अलग-अलग होती हैं, कभी वो चाहें तो वो एक साथ भी बनाते हैं। मेन सिस्टम उनका यह है कि कोई भी यूएस आर्मी हो चाहे इंडियन आर्मी हो, सब लोग एक तो वहीं से सबसे बेस्ट डॉग लेते हैं, चाहे वो इसराइल हो, चाहे वो इजिप्ट हो, चाहे वो अबू धाबी हो, कोई भी स्पेशल फोर्सेस हो। और उनका मेन इम्पॉर्टेंट फैक्टर KNPV का ये है कि डॉग इतना हार्ड हो कि वो दीवार तोड़ के भी निकल जाए, किसी चीज़ से डरे ना, कभी बीमार ना हो और दस लोग को भी वो अकेले संभाल पाए। अब उसके अंदर आम, आ, उनको अगर कभी आ, कोई पर्टिकुलर ब्रीड या किसी कंट्री से कोई डॉग ऐड करना है, अल्टीमेट गोल उनका देश की सेवा है। उनका गोल ये नहीं है कि शो में जाके मॉडलिंग करें, फोटो खिंचाएं, चार बच्चे बेच के प्रॉफिट बनाएं। उनका कोई अ, छोटा गोल नहीं है कि ये कुत्ते की फ़ोटो मेरे साथ अच्छी आएगी तो मेरा नाम बढ़ेगा, ये कुत्ता थोड़ा कूदेगा भौंकेगा वीडियो पे तो लोग मुझे जानेंगे। इतने छोटे छोटे गोल नहीं हैं जितने अभी इंडियन dog training सिनेरियोज में है।
जी।
उनका गोल सिंपल है कि मैं एक ऐसा डॉग बनाऊं जो कि जिसको कोई भी ना हरा सके। अब उस जर्नी में उनको काफ़ी ज़िंदगी लगी है, काफ़ी टाइम लगा है। belgian malinois जो है वो बहुत कंट्रीज़ में बहुत सालों से फेमस है।
जी।
germanshepherd जो है वो भी उससे भी ज़्यादा फेमस है, वो उसका तो कोई जवाब ही नहीं है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
germanshepherd के तो इतने टाइप्स आते हैं, इस सब पे भी हम धीरे धीरे आएंगे। और जो मेरी फेवरेट ब्रीड है जिस पे मतलब मैं काफ़ी टाइम से काम कर रहा हूँ, मैं आर्टिकल्स भी लिख रहा हूँ, आप मुझे काफ़ी उस ब्रीड में रिफ़र भी करते हैं, काफ़ी मतलब मेरा नाम फॉरवर्ड भी करते हैं, वो है dutchshepherd। कि dutchshepherd को तो मैं कहना चाहूँगा कि इस ब्रीड का इंट्रोडक्शन जो है वो I am lucky कि कुछ सही और एजुकेटेड हाथों में हुआ, बट फिर भी ऐसा है कि वो एक या दो एजुकेटेड और you know sensible हाथ होते हैं, जैसे ही आता है वैसे ही दस पंद्रह खराब हाथों में भी गया, बट उसका हम हमारे कंट्रोल नहीं है उसका।
बिल्कुल।
तो KNPV जो है एक सिंपली हम कहेंगे हॉलैंड पुलिस एकेडमी का strongest police dog creating system है।
ओके, ये तो KNPV हो गया।
जी।
अब आप मुझे एक क्वेश्चन मेरा और है, dutchshepherd और belgian malinois में डिफरेंस क्या है, ये बहुत लोग पूछते हैं।
ठीक है। ठीक है।
और इसके साथ एक चीज़ और मैं आपसे जानना चाहूँगा, आजकल इसको मिक्स भी कर रहे हैं, जैसे हमने भी किए हैं, आपने भी लास्ट टाइम कुछ मैंने पप्स देखे थे फार्म पे जिनका मैंने वीडियोस भी किया हुआ है, आप उसको वीडियो लिंक आपको मिल जाएगा अगर आप देखना चाहे।
हम्म हम्म, बिल्कुल। हाँ हाँ।
वो बहुत ही हार्ड डॉग थे, बहुत टफेस्ट डॉग थे। वो क्या वो सही है करना, और अगर करना सही है तो किन के लिए है वो है, किन लोगों को वो डॉग रखने चाहिए?
देखिए, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि इस टाइम पे जो भी इस सिक्योरिटी लाइन में आ रहा है उनको काफ़ी कंफ्यूजन रहती है कि बाकी जो शो लाइन के लोग हैं वो प्योर ब्रीड में इतना ऑब्सेस्ड हैं कि वो लोग तो अपने ही कैनल में लाइन ब्रीडिंग और इनब्रीडिंग की हद तक भी चले जाते हैं, चाहे ब्रीड एक जैसी दिखे, राइट।
जिससे वो बर्बाद भी हो चुकी हैं ब्लड लाइन्स, आप देखोगे।
बर्बाद हो गई हैं ब्रीड्स, चाहे जीएसडी हैं चाहे लैब्स हैं, शो लाइन में डॉबरमैन है, वो इतने डरपोक है कि मैं कभी उ- उस पर अपनी जान डिपेंड करूँगा ही नहीं, उसको मुझे बचाना पड़ेगा, मैं उसको प्रोटेक्ट कर रहा हूँ, वो गुब्बारा फटने से भाग जाता है।
बिल्कुल लैब्स हैं। हाँ, बिल्कुल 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 बिल्कुल
क्यों? क्योंकि सबको एक पर्टिकुलर लुक और चैंपियन और जो ट्रॉफियां जीतता है, मतलब उन्हें मॉडल क्रिएट करने हैं बेसिकली, ठीक है।
बिल्कुल
अब प्योर ब्रीड्स जो होती हैं, प्योर ब्रीड्स भी बनने से पहले बहुत सारी ब्रीड्स का ही मिक्स है, सीधी हवा से तो आई नहीं है।
बिल्कुल।
डॉग्स जो हैं वो एक मैन मेड चीज़ है, जो लोमड़ी और भेड़िया और ये सारे जो डॉग की फैमिलीज हैं वो तो पहले से थे। हर एक ब्रीड इंसान ने दस ब्रीड को बीस तीस साल तक जोड़ जोड़ के मिला मिला के ही बनाया है, सीधी सी बात है।
और हर एक ब्रीड का अपना एक पर्पस भी है।
पर्पस है, पर्पस के लिए उस तक पहुँचने के लिए उन्होंने हमेशा मिक्सिंग ही करी है जब तक फाइनल ब्रीड नहीं आ जाती।
यस,
बुल मैस्टिफ एक इंग्लिश मैस्टिफ और एक इंग्लिश बुलडॉग का कॉम्बिनेशन है। बुल मैस्टिफ, मैं दूसरी ब्रीड में हूँ बट एक एग्जांपल शो वालों के लिए एक एग्जांपल हो जाता है। बुल मैस्टिफ जो है सिर्फ सौ साल पुरानी है, ज़्यादा पुरानी नहीं है। उसके पहले बुल मैस्टिफ हमेशा एक इंग्लिश मैस्टिफ और एक इंग्लिश बुलडॉग को लेके जोड़ के ही किया जाता था। अब आ जाते हैं KNPV में ऐसा क्यों हो रहा है और क्यों किया जा रहा है और इंडिया में उसको किस गलत वे में यूज करके मिस यूज किया जा रहा है, दोनों चीज़ें मैं बताता हूँ। डच शेपर्ड जो है पिछले पचास साल में ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट हो गई थी। एक्सटिंक्ट का जनरल रेफरेंस है कि था ही नहीं, खत्म हो गया था, मुश्किल से चार या पांच थे।
था ही नहीं।
चार या पांच का मतलब है कि अगली जनरेशन में सारी आ, उनकी फैमिली कॉमन है, एंसेस्ट्री कॉमन है। तो हम क्या करें, जो चार आखिरी डच शेपर्ड बचे हैं हम उनको इनब्रीड कर करके खराबी कुत्ता बनाएं। और तो सारे जो हॉलैंड के डच शेपर्ड ब्रीड को रिस्टोर करने में वापस आए, जो इतनी मेहनत हुई है पिछले पचास साल में, चार कुत्ते से एक लाख डॉग्स पे आ गए हैं अगर फॉर एग्जांपल, एग्जैक्ट नंबर तो मैं नहीं बता सकता, FCI में होंगे दो हज़ार, KNPV में होंगे पाँच हज़ार।
वो भी मेरा एक क्वेश्चन रहेगा FCI और KNPV के बारे में, वो रहेगा नेक्स्ट।
जी जी जी। तो तो उस उसमें अब हमें इन लोगों ने germanshepherd और belgian malinois की क्वालिटीज को यूज करके डच शेपर्ड में ब्लड लाइंस बढ़ाई हैं। तो जो इस ब्रीड में डच शेपर्ड में जो भी मिक्सिंग हो रही है वो डॉग की हेल्थ और क्वालिटी आगे बढ़ाने के लिए हो रही है, ताकि वो जो पिछले चार डॉग बचे थे उस वजह से एक्सटिंक्ट ना हो जाए जानवर।
ठीक है, क्योंकि डच शेपर्ड यूज होता था फार्म्स में, भेड़ बकरी में, भेड़ संभालने के लिए। अब, अब नेदरलैंड्स का है वो, अब नेदरलैंड्स में सब लोग चले गए अपनी जॉब्स में आगे, कोई अकाउंटेंट है, कोई आर्किटेक्ट है, कोई इंजीनियर है, तो वो भेड़ बकरी चरा ही नहीं रहे, उन्हें डच शेपर्ड की ज़रूरत ही नहीं। फिर जब हॉलैंड पुलिस ने और यूएस स्पेशल फोर्सेस ने और इन सब ने डच शेपर्ड को पॉपुलराइज किया है, तब से KNPV वालों ने, हॉलैंड पुलिस के स्पोर्ट वालों ने दूसरी ब्रीड्स, कभी मोस्टली तो बेल्जियन शेपर्ड, बट कभी कभी germanshepherd भी ऐड किया है। और जितने भी प्योर ब्रीड वाले प्योरिस्ट कह लें कि जो प्योरनेस से ऑब्सेस्ड हैं, हिटलर भी प्योरनेस से ऑब्सेस्ड थे, अभी भी पॉलिटिकल क्लाइमेट में यही है कि सब इंटर कास्ट विद इन कास्ट, वही सारे मेंटालिटी डॉग्स में डाल रहे हैं। जो भी प्योर ब्रीड से ऑब्सेस्ड हैं उनके पास इन सवालों के ना जवाब ना सोल्यूशन होंगे। ये चीज़ें डॉग गेम में बहुत ही बड़े और बहुत ही एजुकेटेड और रिसर्च्ड लोगों ने, एक्सपीरियंस्ड लोगों ने करी है, जो कि मैं समझ सकता हूँ कि कोई पेट पेरेंट या एक बेसिक शो ब्रीडर या एक यू नो लोकल ट्रेनर जो है उनके समझ से बाहर हो सकती हैं। इसलिए हमारी ये वीडियो बहुत ज़रूरी है।
आप ये कहते हैं कि जो ये मिक्सिंग हो रहा है ये ठीक है, जो अभी तक आपकी बातें हैं तो हाँ भी बिल्कुल बिल्कुल
um, जी जी तो अगर नहीं तो मैं इसमें दो चीज़ें कहना चाहता हूँ कि आप और मैं ठहरे KNPV के माइंडसेट से, क्योंकि हमने ये सीखा और समझा है। जो भी शो लाइन के माइंडसेट से आते हैं, KCI और FCI पेपर वाले जो लोग हैं, क्योंकि उनको इस चीज़ की समझ नहीं है और एक्सेप्टेंस नहीं है, वो ना करें।
ना करें,
क्योंकि इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसमें अच्छी चीज़ ये है कि सिर्फ समझने वाले टॉप टेन परसेंट को ये चीज़ अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। बाकियों के लिए तो ऐसा है कि बाहर से एक डच शेपर्ड लिया जिस पे स्ट्राइप्स थी, सामने जो कुत्ता अवेलेबल है उससे ब्रीड कर दिया, क्योंकि अमित भाई भी करते हैं, अदनान भाई भी करते हैं, तो हम में ऐसा क्या अलग है।
वो ब्रीड कर दिया। हम्म।
हम लोग उस डॉग को उसकी जेनेटिक डिस्पोजिशन से मैच करने की कोशिश कर रहे हैं। हम ये नहीं कर रहे कि जो डिस्काउंट में मुझे कहीं से टांग टूटा हुआ डच शेपर्ड मिल गया, मेरे घर पे मैलिनोआ फीमेल एक पड़ी है जो खुद ही डरती है, कोई ब्लड लाइन नहीं है, कोई जेनेटिक्स नहीं है, कोई कुछ नहीं है, बट उन्होंने दो कुत्ते मिलाए और कर दिए।
ये क्वेश्चन करने का मेरा जो मेन रीजन था वो ये था कि आ, कुछ टाइम पहले कुछ पप्स मैंने जो आपके देखे थे, वो हो सकता है ये कई लोगों को बुरा लग जाए सुन के, बट मैं किसी के लिए अगेंस्ट नहीं बोल रहा हूँ, जस्ट ये इंफॉर्मेशन के लिए ये वीडियो है। तो मैंने कहीं पे वो बच्चे किसी को रिकमेंड किए थे कि उन्होंने मुझे बोला कि हमें एक बहुत अच्छे टेम्परामेंट के बच्चे चाहिए, और उनका पर्पस भी वही था कि उनको ट्रेनिंग्स एंड ऑल सिक्योरिटी वगैरह पर्पस से वो डॉग चाहिए थे। मैंने उनको सजेस्ट किए तो जो उनके वो हेड ट्रेनर का हो या जो भी कहो उनके, उन्होंने बोल दिया कि नहीं ये मिक्स है और ये खराब है।
इसलिए मेरा ये क्वेश्चन था कि मैं आपसे ये बात जरूर पूछूं कि आगे जाके अगर किसी को कुछ पूछना है तो वो इस वीडियो को देख ले, उनको शायद हो सकता है जवाब मिल जाए, क्योंकि हर कोई बंदा आप तक पहुंच नहीं पाता, बात नहीं हो पाती है कई बार, मे भी हो सकता है बिजी शेड्यूल उनका भी रहे, आपका भी रहे, मैच नहीं हो पाती ये चीज़ें, तो ये उसके लिए बहुत ज़रूरी था। इसमें जो एक और पॉइंट मैंने आपसे पूछा था, डच शेफर्ड और belgian malinois में डिफरेंस क्या है?
तो डिफरेंस जो है, एक तो इनके ब्रीड के नाम के आगे ही लिखा है कि belgian malinois बेल्जियम में भेड़ बकरी का हर्डिंग डॉग था, ठीक है। डच शेपर्ड उसकी नेबरिंग कंट्री है हॉलैंड, तो ये उसका ब्रीड है। germanshepherd जर्मनी भी, ये तीनों कंट्रीज एक तो जुड़ी हुई हैं, कनेक्टेड हैं, ऑलमोस्ट सिस्टर कंट्रीज हैं। तो मेरे नज़रिए में ये एक, अम, बुली कुत्ता जैसा या पाकिस्तानी मैस्टिफ जैसा है कि पंजाब बॉर्डर के उस पार हम कहते हैं पाकिस्तानी मैस्टिफ, पंजाब बॉर्डर के इस पार हम कहते हैं बुली कुत्ता या इंडियन मैस्टिफ या इंडियन बुली कुत्ता।
बुली कुत्ते इंडियन मैस्टिफ। यस यस
फ़र्क जो है बहुत ही कम है, तीन लाइंस होंगी, बट आपको आप कोई नॉर्मल लेमैन फ़र्क बता नहीं पाएगा इंडियन और पाकिस्तानी बुली कुत्ता में अंतर ज़्यादा रहा भी नहीं है, वो सारी ब्लड लाइन सेम ही है एक तरह से, यहाँ से वहाँ जाता है, वहाँ से ही आता है। दूसरा मेरे लिए एक रिलेशन, मतलब अगर मैं आपको एक जहन बताऊं तो मेरे लिए, हम KNPV डॉग, अ, फैनेटिक्स के लिए ये एक येलो लैब, चॉकलेट लैब और ब्लैक लैब जैसी चीज़ें हैं,
ओके,
ठीक है। KNPV में मैं अपनी सिस्टम से G S Ds बाहर रखता हूँ। G S Ds का मेरा प्रोग्राम अलग है बिकॉज जनरल पब्लिक को समझ नहीं है, बट मैं अपने सिस्टम में हमेशा अपने belgian malinois की लाइंस और अपने डच शेपर्ड की लाइंस इंडिविजुअली भी चलाता हूँ, मैली टू मैली भी, अ, अ, जेनेटिक्स मैच करता हूँ, डची टू डची भी जेनेटिक्स मैच करता हूँ। मैंने, अ, बहुत काफ़ी बार इंटरनेशनल, अ, डॉग्स को ला के और उन पे, अ, मतलब, अ, काफ़ी जनरेशन में मैं आगे आ चुका हूँ, बट जी, और, और दोनों ब्रीड्स को मैं मिलाता ज़रूर हूँ।
आपने बहुत काम किया है, आपने बहुत काम किया है।
फ़र्क इतना है कि मैं कभी किसी से कोई चीज़ छुपाऊंगा नहीं, फुली ट्रांसपेरेंट बताऊंगा। जिन लोग के ये सवाल है कि अरे ये मिक्स हैं तो कुत्ते ख़राब हैं, उनको इतनी खुद में ही समझ नहीं है। कभी मैंने उनको आज तक डॉग्स को वर्क करते हुए या कहीं पे कितनी भी बड़ी पोजीशन हो, जब तक हाथ में वो डॉग को डिप्लॉय, खुद का बनाया हुआ डॉग कहीं पे डिप्लॉय करके कोई चीज़ कर नहीं रहा, किसी और का ट्रेन डॉग आप हाथ में पकड़ लें, फ़ोटो खींच लें, या सिर्फ कुत्ते को नाक पे खाना लगा के सर ऊपर करके थोड़ा सा नचा लें, उसका मतलब ये नहीं कि आपके अंदर डॉग की अंडरस्टैंडिंग और बैकग्राउंड और नॉलेज है।
यस बिल्कुल, ये बहुत ज़बरदस्त बात है, ये सब ट्रेनरों के लिए भी है कि अगर ये जो अदनान भाई आज जो बोल रहे हैं इसको बहुत समझने की ज़रूरत है।
आधे लोग को इतना पता है कि <laughs> जी, बस फेसबुक पे फोकस हीलिंग कर लेना, एक कुत्ते को सीधी लाइन पे मुंह उठा के चला लेने से कोई एक्सपर्ट ट्रेनर ब्रीडर नहीं बन जाता है।
हाँ चला लेना यही सब कुछ नहीं होता। यस, बहुत बड़ी बात है।
फेसबुक बहुत आसान जरिया है। मैं चाहूँ तो मैं एक गांव में अंडर प्रिविलेज बच्चे को भी एक कुत्ता और एक बिस्किट पकड़ा के देसी कुत्ते से भी आपको हरवा सकता हूँ, मेरा मन करे तो, क्योंकि मैं तो ट्रेनर्स कोने कोने में बना रहा हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
और जो भी ट्रेनर सब सिर्फ सोच रहा है कि फेसबुक से ही उनका आगे जाएगा, वो वहीं पे सीमित होके रह गए हैं बेसिकली, क्योंकि उनके बैक एंड में वो कुत्ता कितना भी बड़ा बना ले, कितना भी खतरनाक बना ले, वो किडनी लिवर फेल हो जा रही है, टांगे सीधी नहीं है, एपिलेप्सी आ जा रहा है।
बिल्कुल।
तो ब्लड लाइन्स में जो डॉग, जो आपको चीज़ें नहीं दिखती, वो चीज़ों पे कोई काम नहीं कर रहा। दूसरी बात, आधे लोगों के लिए, क्योंकि हमारी अनफॉर्चुनेटली ब्रीडर ट्रेनर लाइन में सब अपने स्कूल और कॉलेज ड्रॉप आउट्स, मतलब स्कूल वूल छोड़ छाड़ के भाग के इस लाइन में आए हैं, तो वो कोई एजुकेटेड फे, फेज से नहीं आए। उन्होंने कहा कि हमें पढ़ना लिखना कोई सीधी जॉब नहीं करनी, दस लोग दस वेटनरी क्लिनिक और कॉलेजेस से फायर होके आए हुए हैं।
अ, ये जो आपने, सॉरी मैं आपको इंटरप्ट कर रहा हूँ बीच में, आपने जो अभी एक बात बोली है कि अ, अ, इस तरह से डॉग्स में प्रॉब्लम आ जाती है, हाइंस खराब हो जाते हैं या हम जेनेटिक्स का ध्यान नहीं रखते तो ब्रीड खराब आती है।
तो
इससे जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो इन चीज़ों से सबसे बड़ी प्रॉब्लम है कि डॉग में टेम्परामेंट बहुत खराब आ जाता है, जिसकी वजह से वो डॉग कुछ टाइम में या तो अ, रोड पे आ जाते हैं अ, या फिर वो कहीं एनजीओ में छोड़ दिए जाते हैं और फिर वो अ, प्रॉब्लम ही आती है।
एब्सोल्युटली एनजीओ में डंप हो जाते हैं बेसिकली।
आप जैसे आपका कल परसों एनडीटीवी पे भी मैं देख रहा था, तो ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है।
बिल्कुल बिल्कुल एब्सोल्युटली।
तो ये चीजें भी हमने समझनी पड़ेगी और ये जो ब्रीड करते हैं उनको भी ये चीजें समझनी पड़ेगी, आप ब्रीड कर क्या रहे हो।
बिल्कुल, अभी के लिए लोगों के माइंड में बहुत ही मतलब दुख की बात है जब मैं कहता हूँ कि उन लोगों के हाथ में ये ब्रीड होके रह गई है जिनके लिए ये तीनों कुत्ते बस एक कान खड़ा है, नाक लंबी है, भौंकना चाहिए, काटना चाहिए, अ, जोड़ा बना दो, इतनी अंडरस्टैंडिंग है उनकी बेसिकली।
बस आ, उनको कुछ समझ नहीं है डॉग।
और हम कहाँ क्वांटम साइंस और कौन से लेवल में, अ, चीज़ें कर रहे हैं और वो लोग अपने, अ, एक दूसरे को सेम लेवल में इक्वेट कर पा रहे हैं।
बिल्कुल
अभी तक दस साल से किसी ने डच शेपर्ड पाला है, उनको डच शेपर्ड की स्पेलिंग अभी तक उन्हें नहीं आती, इस बहाने से कि अरे हमने इंग्लिश नहीं पढ़ी, इंग्लिश ही सब कुछ नहीं होता।
अभी तक नहीं आ रही।
भाई आप जो ब्रीड में घुस रहे हो, छह साल में कभी एक बार तो गूगल खोल लेते, अपनी जो स्पेलिंग है, चलो पहले तीन बार गलत हो गई क्योंकि आपको नहीं आती थी, उसके बाद तो ब्रीड की किताब कभी खोली खोली होती, गूगल खोला होता तो आप अब फिक्स कर लेते, मुझे दिखता कि आपने ब्रीड के बारे में अब तो सीखा होगा।
बिल्कुल नहीं, अगर मैंने माइंडसेट कर लिया कि मुझे सीखना ही नहीं है तो मेरे को सिखा नहीं सकता,
सीखना नहीं, माइंड सेट कर लिया कि मुझे भी इन सबसे आगे आता है, अरे इन्हें क्या आता है, मेरी हीलिंग देखो, मेरी फूस देखो, मेरा फोकस हीलिंग देखो।
फिर वो हीलिंग ही रह जाएगा।
और
<laughs> इसमें एक चीज और मैं अ, अदनान भाई से पूछना चाहूंगा, एफसीआई और KNPV का क्या है और इसमें KCI का क्या रोल है?
ठीक है, सो FCI में जो डच शेपर्ड्स हैं, और ये स्ट्रिक्टली मेरा पर्सनल ओपिनियन है, मेरी इन सारे पॉइंट्स पे बैकलैश तो क्या मतलब, म, सब लोग जो भी हैं जिनको चुभता है वो हमें हमारे एंटी जाएंगे ही जाएंगे।
ये एक बहुत जरूरी चीज है।
FCI का, um, अ, बेटा या FCI की बेटी है KCI। FCI एक ग्लोबल बॉडी है जो डॉग्स के पेपर रजिस्टर करती हैं, उनकी ब्लड लाइन रजिस्टर करती हैं, और KCI उनके ही नक्शे कदम पे इंडिया में ये सारी चीज़ें चलाता है, रन करता है।
रन करती है जो पूरा।
उनका माइंडसेट है कि डॉग का पेपर होना चाहिए जिसमें पूरी ब्लड लाइन होनी चाहिए और फिर दो पेपर वाले डॉग ही मिलेंगे तभी कुछ अच्छा बनेगा। तो FCI में डच शेपर्ड्स हैं आज की डेट में दो से पाँच हज़ार डच शेपर्ड, चार पाँच हज़ार डच शेपर्ड हैं।
उन चार पाँच हज़ार में से मुश्किल से सौ ऐसे होंगे जो असली में पुलिस में काम करते हैं। वो शोज में, शोज के होके रह गए हैं, पतले लंबे सुंदर, अच्छा फर, अच्छा कोट, और भागते हैं, शो में खड़े होते हैं, बट गन फायर होते ही उनकी पैंट में से निकल जाती है, वो पतंग की तरह उड़ते भाग लेते हैं बेसिकली।
ये बड़ी है।
तो, तो अब अगर लोग मुझे कहते हैं कि मैं अपने वर्किंग डॉग्स को शो लाइन का पेपर वर्क दूं और तभी मैं उन तक पहुंचूंगा, चाहे वो गवर्नमेंट या वो इंस्टीट्यूशनल अकेडमीज हैं, तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं कि मैं उनके साथ काम ना करूं जब तक वो इस मैटर को समझ लें। बी आर एन नंबर को ही पॉपुलराइज मैंने इसलिए किया था कि बी आर एन एक हॉलैंड की ऐसी रजिस्ट्री है कि मेरे डॉग की पूरी आपको फैमिली हिस्ट्री वहाँ मिल जाएगी। अब उसमें जो स्ट्राइप्स वाला कुत्ता है या जो बिना स्ट्राइप्स वाला है, जो काला है, जो फॉन है, जो रेड है, विद फोटो आपको सारी रजिस्ट्री मिल जाएगी।
ओके।
वो लोग K C I F C I में इसलिए नहीं मानते क्योंकि K C I F C I में सिर्फ सीधा खड़ा होके पुतला बन के दांत दिखा के थोड़ा अपने सर पे हाथ फिरवा के आप इतनी बड़ी ट्रॉफी ले जा सकते हो। फौज में जब तक कुत्ता ने अपनी जान न्यौछावर नहीं कर दी, जब तक वो समाधि पे वापस नहीं आता, तब तक उसे इतना सा मेडल नहीं मिलता।
बिल्कुल।
बट जान हमारी, मेरी, मेरी जान उन पे ज़्यादा इम-, अ, मैं डिपेंड कर सकता हूँ। कोई कुत्ता मॉडलिंग करने निकला हो तो मेरा खर्चा ही होना है उस पर, ठीक है, उस पर ही मुझे गार्ड लगाना है, पीएसओ लगाना है, उसकी सिक्योरिटी करनी है, उस पर पैसा खर्चना है। तो वो एफसीआई एक शौकीन लाइन है, शौक की लाइन।
मतलब आपका कहने का मतलब है कि जो एफसीआई डॉग हैं वो सिर्फ वो आ, अगर एक जनरल लैंग्वेज में बोले तो दिखावे वाले कुत्ते, वो एफसीआई वाले हैं, KCI वाले कुत्ते जो दिखावे वाले कुत्ते हैं और जो वो KNPV dogs हैं।
जी, आप क्या बनना चाहते हैं? हाँ, हाँ, हाँ। और जिससे काम करना है उसमें कोई पेपर, अगर आप पेपर खोजने निकलेंगे और प्योरिटी खोजने निकलेंगे तो आप खोजते ही रह जाएंगे, खोजते खोजते KCI में पहुंच के KCI से कुछ उठा लेंगे आप।
आ, इसमें छोटा सा मेरा एक और मैं इसमें जोड़ना चाहूंगा, ये कैसे हम मतलब कोई भी प्रूव करता है कि KCI का जो डॉग है वो प्योर ही होगा? ऐसा तो कोई KCI का तो
ये तो सबसे फनी, सबसे फनी बात यह है कि एक ऐसा प्रोपेगेंडा बना हुआ है कि कोई नया बंदा आता है।
इंडिया में तो मैं आ, कई लोगों को, मैं काफी सालों से काम कर रहा हूँ जैसे आप जानते हो, तो मुझे कई लोग कॉल करके बोलते हैं जो गवर्नमेंट संस्था है, लोगों को यही नहीं पता वो है क्या, सरकारी से कोई डिपार्टमेंट है, दो चार लोग जैसे मिलके उसको चलाते हैं, वो कुछ नहीं है।
जी जी, उन्हें लगता है सरकारी है, ये नहीं पता कि एक प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन चल रही है। हाँ, बस जैसे हमने, हमने एक बना लिया कि मतलब, अ, डची क्लब ऑफ इंडिया हमने खोल लिया और पचास साल बाद वो इतना बड़ा हो गया कि उसके सबके पेपर रजिस्ट्री हो गई। ये एक ऐसी बेसिक ऑर्गेनाइजेशन है जैसे रो-, कोई रोटरी क्लब होता है, कोई जिम खाना होता है, कोई कुछ होता है, बस गोल्फ क्लब होता है,
बिल्कुल। मैंने ये भी देखा है कि लोगों ने पेपर भेज दिए वहां पे, उनके पास पप्स भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, और वहां से पेपर बन के आ गए।
कुछ नहीं है पेपर बन के। और अब देखिए प्रोसेस है, और एक तो KCI का प्रोसेस इतना आउटडेटेड है कि आज मुझे अपने अगर इंपोर्टेड डॉग के, जो कि एड्स में आता है, जिनको सेलिब्रिटीज ले रहे हैं, जिनको फोर्सेस ले रहे हैं, उसके लिए मुझे पहले चेन्नई में हाथ से लिखी हुई चिट्ठी भेजनी है, फॉर्म भर के, डाक में, बैंक में जाके डिमांड ड्राफ्ट कटवाना है। ये 1970 की 1960 की पुरानी पी-, रीत जो है उसको करूंगा तब लोग मेरी इज्जत करेंगे, वरना हमें कुछ कोई कुछ समझेगा ही नहीं। तो काफ़ी सारे वर्किंग लाइन के ब्रीडर, काफ़ी तो नहीं, कुछ गिने चुने हैं जो कि KCI पे डिपेंडेंट नहीं है। देखिए वर्किंग का मतलब क्या होता है, काम अच्छा होना। आपको मॉडल चाहिए या आपको PSO चाहिए?
यस।
आपको एक बॉडी बिल्डर जो कि शोज में सिर्फ मसल टाइट करके जीतता है वो चाहिए, या आपको मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स का फाइटर चाहिए, जुजित्सु चैंपियन? कौन आपकी जान बचा पाएगा, जो अपने डोले से हो जाएगा या जो असली में लड़ पाएगा? ऐसे बता देता हूं मैं, सिंपल रहेगा।
तो ये एक इसको अब यही वीडियो को हम करेंगे, काफ़ी लंबा ये हो गया है क्योंकि ये इन्फॉर्मेशन ऐसी थी कि इसको हमें थोड़ा सा बड़ा रखना पड़ा, क्योंकि काफ़ी लोगों के बहुत टाइम से क्वेश्चन थे कि साहब आप किसी ऐसे बंदे के साथ वीडियो करो इस तरह का इन सब टॉपिक्स पे जो इन सारी चीज़ों के बारे में सब कुछ बना बता सकें, क्योंकि मुझे लगता नहीं कि इंडिया में और कोई अदनान भाई के बाद मुझे दिखता है कि जो ये सारी चीज़ें बहुत ही आ, एक स्ट्रेट लाइन में सीधी सिंपल जो आपको समझ आ जाए वो बता पाए। तो आप प्लीज़ ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर हमें कमेंट्स करके बताएं, और अदनान भाई से अगर किसी तरह की कोई इन्फॉर्मेशन आप ये कुछ और डॉग्स के बारे में अगर पूछना चाह रहे हैं तो हमें वीडियो में कमेंट्स करके ज़रूर बताएं, और ये इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी वो आप ज़रूर हमें बताएं। और प्लीज़ आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। Thank you.